महापर्व छठ की शुरुआत कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को किया जाता है, यानी कि दिवाली के चौथे दिन नहाय खाय या कद्दुआ भात मनाया जाता है। इस दिन चावल, चना दाल और लौकी की सब्जी बनाई जाती है। आज हम छठ के नहाय खाय के दिन बनने वाली लौकी की सब्जी बनाएँगे। इसके लिए एक लौकी लें, आपको जितनी लौकी की सब्जी बनानी हो ले लें। लौकी को अच्छी तरह से धो के लें। अब एक पीलर की सहायता से लौकी के छिलके उतार लें। अब लौकी के डंठल की तरफ से कट कर दें। यदि आप पूरी लौकी बना रहे हैं तो इसके बॉटम की तरफ से भी कट कर दें। अभी हम लौकी को एक बार फिर से धो लेंगे। अब लौकी को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें। आपको जैसे सुविधा हो आप अपने हिसाब से लौकी को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें। इसी तरह से हम सारी लौकी को कट कर लेंगे। अभी मैं लौकी की सब्ज़ी कुकर में बना रही हूँ, आप सेम सब्ज़ी कढ़ाई में भी बना सकते हैं, बस कुकर की जगह कढ़ाई का प्रयोग करें। मीडियम फ्लेम गैस पे एक कुकर को गर्म करें। कुकर के गर्म होने पर इसमें दो छोटे चम्मच सरसों का तेल डाल दें। तेल के गर्म होने पर इसमें आधी छोटी चम्मच panchforan masala डालें। panchforan में जीरा, मेथी, सौंफ, कलौंजी और सरसों होती है। जीरा के लाइट ब्राउन कलर होने के बाद अब इसमें दो हरी मिर्च को स्लिट करके डाल दें। आप चाहें तो इसे फाइन चॉप करके भी डाल सकते हैं। सब्जी में लाल मिर्च का प्रयोग ना करें, छठ के पर्व में लाल मिर्च का प्रयोग नहीं किया जाता है। मिर्च को एक मिनट तड़कने दें। मिर्च के तड़कने के बाद अब इसमें कटी हुई लौकी को डाल दें। लौकी को डालकर तड़के में अच्छे से मिक्स करें। यदि आप कढ़ाई में सब्जी बना रहे हैं तो सेम तरीके से लौकी में तड़का लगा दें। सब्जी को दो मिनट चलाने के बाद अब इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच haldi powder और आधी छोटी चम्मच सेंधा नमक डाल दें। नमक और हल्दी को लौकी में अच्छे से मिक्स कर लें और इसे अभी तीन से चार मिनट और भूनें। आप चाहें तो कुकर को ढककर भी भून सकते हैं। लौकी की सब्जी बनाने में गैस का फ्लेम शुरू से अंत तक मीडियम है।
लौकी को चार मिनट भूनने के बाद अब इसमें मैंने आधा गिलास पानी डाल दिया है ताकि लौकी जले नहीं, क्योंकि अभी हम कुकर में सीटी लगाने वाले हैं। कुकर का ढक्कन बंद करके मीडियम फ्लेम गैस पे कुकर में दो सीटी लगाएँ। यह सब्जी हमने मीडियम साइज़ गैस पे बनाई है। दो सीटी आने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर दें और कुकर को खुद ही ठंडा होने दें। कुकर के ठंडा होने पर एक बार हम सब्जी को चेक कर लेंगे कि अच्छे से कुक हुई या नहीं। लौकी के एक पीस को प्रेस करके चेक कर लें। लौकी अच्छे से कुक हो गई है, लेकिन इसमें पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा है। अभी हम सब्जी को वापस से गैस पे कुक करेंगे जब तक कि इसके पानी कम ना हो जाए। फुल फ्लेम गैस पे लौकी को कुक करते हुए छः मिनट हो गए हैं। सब्जी में पानी की मात्रा कम हो गई है। अब गैस का फ्लेम बंद कर दें। अभी हम सब्जी को डिश आउट कर लेते हैं। नहाय खाए या कद्दू भात के दिन यह सब्जी चावल दाल के साथ खाई जाती है। इसे कद्दुआ भात इसलिए कहा जाता है क्योंकि लौकी को बिहार में कद्दू कहा जाता है। आपको यह रेसिपी पसंद आई है तो आप अपने चैनल Cooking with Amrita को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।